बिलासपूर में मौनसून की दस्तक के बाद बरसात का कहर देखने को मिल रहा है एक ओर जहां भारी बारिश के चलते ओहर कोहीना सडक मार्क पर स्थित भजवानी पुलक शतिग्रस्त हो गया है बिलासपूर एडियम विने धिमान ने बरसात के चलते जिले में एक करोड का नुकसान होने की बात कही है पिछले साल हुई भारी बारिश का असर सीधे तोर पर जहां पूरे प्रदेश के अर्थ व्यवस्था पर पड़ा था तो वहीं इस बार भी मौनसून की दस्तक के साथ ही नेशनल हाईवे पुलों वसरक मार्गो सहित जंगल और आईपयच स्कीम्स पर भी बरसात का असर देखने को मिल रहा है वहीं बात करें बिलासपूर जिले की तो पिछले साल भारी बारिश के चलते जिले को लगभग 50 करोड के नुकसान से गुजरना पड़ा था तो वहीं इस बार भी बरसात के शुरुवाती दिनों में ही जिले को एक करोड के नुकसान की मार पड़ी है बिलासपूर में हुई भारी बारिश के चलते औहर कोहिना सडक मार्ग सित भजवानी पुल शतिग्रस्थ हो गया है और पुल की मिट्टी धसने से बसों वो गाड़ियों की आवजाही बंध हो गई है जिसके चलते रिशिकेश सहित दस पंचायतों के ग्रामीनों को बिलासपूर जाने के लिए कई किलोमेटर पैदल सफर कर पुल के उपर से जाना पड़ता है गौर तलब है कि कीरतपूर नेर्चौक फोरलेंड निर्मान के दौरान ग्रामीनों के आवजाही के लिए भजवानी पुल का निर्मान किया गया था जो कि बरसात की मार कून नहीं छेल पाया भारी बरसा होने के कारणी भारी नाड़ाया और उसे यहां अड़ा लग गया ना कुछ है पैप आड़ गई और बंद बन गया और उसे पूरी चले गई नहीं बस नहीं अभी नहीं जा रहे है जब पूरी पड़ जागी तो बस जाएगी विभन विभागों के अधिकारियों द्वारा बरसाज की चलते जिले को एक करोड का नुकसान होने की रिपोर्ट पेश करने की भी बात कही वो इन प्लेस हैं उनके मिशिनरी में जितने भी हैं वो अलर्ट पे हैं अभी जो है वो और के पास बजवानी ब्रिज में जो एने चाई के अंडर है उसमें प्राब्लम आगी थी वो तूट गया था तो पीड़ वर्डी को जो हमने निर्देश जारी किये थे तो उसको इम सिटी चैनल के लिए बिलासफुर से कैमराबेन अजे के साथ विजे भारतवाज की रिपोर्ट